चौदह बटालियन सी आर पी एफ ने स्थानीय युवाओं को शारीरिक फिटनेस के लिए प्रेरित करने और खेलों को बढ़ावा देने के लिए शहीद मुख्तार अहमद डोई के साथ S Q A Y martial arts mega championship खिताब का आयोजन किया। चौदह बटालियन केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल शोपियां जम्मू कश्मीर ने शहीद इम्तियाज ठोकर स्टेडियम बटपोरा शोपियां में शहीद मुख्तार अहमद डोई S Q A Y martial arts mega championship का आयोजन किया। चैंपियनशिप दस मई बाईस को शुरू हुई और फाइनल पंद्रह मई बाईस को खेले गए। अलग अलग भार वर्ग में पंद्रह व्यक्तिगत लड़के और दस लड़कियां की भी स्पर्धाएं थी। चैंपियन आप चैंपियन लड़कियों और लड़कों के अलावा जूनियर और सीनियर वर्ग और अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ियों को एक लाख रुपए के नगद पुरस्कार और ट्रॉफी से सम्मानित किया गया।
लगा शोपियां का ये फेस दिखाना है हम लोग को सबको। मैं न्यूज़ मीडिया सारे से बोलूँगी, शोपियां का ये फेस दिखाइए आप सबको कि यहाँ पे बच्चों में कितना टैलेंट है और कितना अच्छा यहाँ पे मोटिवेशन है लोगों का।
मेगा स्के कंपटीशन था जिसमें जो हमारे चौदह बटालियन सी आर पी एफ है, इनने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया हमें, इनने हमें मोटिवेट किया, एनकरेज किया, इनने हमें मेडल्स से नवाजा। हमारे हम जो चैम्पियन ऑफ चैम्पियन गर्ल्स ने जीता उनको टेन थाउजेंड का प्राइज़ भी मिला। हम बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं इनके। अगर शोपियान में ऐसे ही जो प्रोग्राम्स करते रहते ये तो जो शोपियान है ये बहुत ज़्यादा आगे जाएगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा बच्चे हैं जिनमें टैलेंट होता है बट वो एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं। अगर ऐसा ही हुआ तो बहुत ज़्यादा हमारा शोपियान बहुत ज़्यादा आगे जाएगा।
था बच्चों के लिए, लड़के लड़की दोनों के लिए स्क्वायर मार्शल आर्ट का कंपटीशन था एंड ये बहुत ही अच्छा इवेंट था। इसमें काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिली हमें। कंपटीशन हुआ जिसमें रनर अप विनर सारे आए यहाँ पे एंड मुझे बहुत अच्छा लगा कि लड़कियों ने इतना ज़्यादा पार्टिसिपेट किया है और सेल्फ डिफेंस की टेक्निक है तो I think इसको और ज़्यादा प्रमोट करने की ज़रूरत है।
स्क्वायर मार्शल आर्ट के साथ हम पिछले तीन वर्षों से लगातार जुड़े हुए हैं। विभिन्न अवसरों पर हमने इनका सहयोग किया और अभी आगे भी हम इस प्रकार से करते रहेंगे। यही मेरे को आशा है कि जो यहाँ का यूथ है वो किसी भटकाव की तरफ ना करके अपनी एनर्जी को इन्हीं कार्यक्रमों में इस प्रकार के स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में लगाए।
मीर सजादी की रिपोर्ट, are nine Bharat. बड़ी खबर आपको बताते चलिए, जहां क्रॉस फायरिंग में एक नागरिक घायल हुआ और बाद में उसने श्रीनगर अस्पताल में दम तोड़ दिया। हालांकि पुलिस ने अपने बयान को बरकरार रखा है। उन्होंने कहा कि आतंकवादियों ने पुलवामा के लीडर पुलवामा को तुर्कवांगम शोपिया से जोड़ने वाले पुल के पास सी आर पी एफ एक सौ बयासी बी एन सॉन्ग के संयुक्त गश्ती दल पर गोलीबारी की। आतंकवादियों और संयुक्त टीम के बीच गोलीबारी के दौरान एक नागरिक अर्थात शोएब गनीपुत्र मोहम्मद निवासी तुर्कवांगम शोपिया घायल हो गया। उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल पुलवामा में रेफर कर दिया गया, जहां उसने दम तोड़ दिया। एक संक्षिप्त मौका मुठभेड़ के बाद आतंकवादी पास की बगीचे में घुसने में सफल रहे। तलाश अभी भी जारी है। इस मामले को दर्ज कर जांच कर कार्रवाई की गई। आइए दिखाते हैं आपको वहां की पूरी खबर विस्तार से कि आखिरकार वहां के नागरिकों का क्या कुछ कहना है।
आर्मी वाले वर्दी ٲस दुकानदार सारी वुचन तमाश होर your आय हु ओस होत्यात अपार कन तमिस यमो कर दोन त्रेन होर your चलन क्या ताम नफर कोत गई अस चल नफर तिमो दियुत टास अमिस तम तम कर हैंडस अप त तम गंड गुल त तम पे दितहस टास। मुतालबह यही न कुन नफर तो न सह बिचोर अत कसूरस मज तमिस दुकान सह चलावन दुकान। अस गि अमुक इंतजाम गژھُन फटाफट। यह क्या मोरक अस क्या अस छुना नबर बच्चे त्राउन कहें, अस छुना बच्चे यलै त्राउन कह खास पे जमीनस पे गाड़न मज दुकानन पे। यह गो दुकानदार सुंद हाल। यम डलस मज आसन घास तोलन तिमन।
Are nine Bharat से ब्यूरो रिपोर्ट।